असलाम लेकूम प्यारे बच्चों आप सब कैसे हैं मैं दिट्रस स्कूल में क्लास वन की उर्दू की टीचर हूँ आज हम अपने समर वोकेशन वर्क का पेज नमबर 77, 78 और 79 कम्प्लीट करेंगे सबसे पहले हम अपने समर टैक के पेज नमबर 77 को देखेंगे इसमें खुशकती दी गई है खुशकती का मतलब है कि आपने दिये गए जुम्लों को साफ सुत्री हैंड राइटिंग में लिखना है जैसे के पहला जुम्ला है मेरा नाम डैश है इसमें आपने अपना नाम लिखना है और इस जुम्ले को तीन बार साफ सुत्री हैंड राइटिंग में लिखना है दूसरा जुम्ला है, मैं जमात अवल में पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ इस जुम्ले को भी आपने तीन बार साफ सुप्री हैंड गर्टिंग में लिखना है अब हम आते हैं पेज नंबर 78 की तरफ 78 पेज पर हमें हफते के दिनों के बारे में बताया गया है तो इसे हम एक एक्टिविटी के जरिये से और मैचिंग के जरिये से कंप्लीट करते हैं हफते में एक हफते में टोटल दिन होते हैं साफ मैंने एक तरफ हफते के दिनों के नाम लिखे हैं और दूसी तरफ हम ये जानेंगे कि हर दिन हफते का कौन सा दिन होता है जैसा कि पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चोथा दिन, पांचमा दिन और छटा दिन और साथमा दिन हफते का पहला दिन जो है वो कौन सा होगा इन सारे दिनों में से तो वो है पीर हफते का दूसरा दिन है मंगल हफते का तीसरा दिन है बुद्ध हफते का चोथा दिन है जुमेरात हफते का पांचवा दिन है जुम्मा हफते का छटा दिन है हफता और आखरी और साथमा दिन है इत्वार अब हम आते हैं पेज नमबर 79 की तरफ पेज नमबर 79 पर आपको अपनी जाथ के बारे में कुछ चुम्ले लिखने के बारे में कहा गया है तखलीकी लिखाई, तखलीकी लिखाई को हम इंगलिश में क्रियेटिव राइटिंग कहते हैं क्रियेटिव राइटिंग में हमने या तखलीकी लिखाई में हम देक किसी भी शफस, जगा या चीज के बारे में या किसी भी जनवर के बारे में कुछ चुम्ले लिखने होती है यहां पर आपको मेरा तारू है लिखने के लिए कहा गया है तो हम इसमें मुक्तलिक तरीके से इसको सॉलड कर सकते हैं जैसे कि बाद वकात आपके पास जखीरह इलफाज दिये गए होते हैं और बाद वकात आपने खुद से जुमले लिखने होते हैं तो पहला जुमला जो आपने बनाना है तो सबसे पहले आपने नाम के बारे में बताना है दूसरा आपने अपनी एच या उमर के बारे में बता पिर आप अपने स्कूल के बारे में बता सकते हैं, अपने बेहन भाईयों के बारे में बता सकते हैं, अपने पसंदीदा फल, खाना या खेल के बारे में बता सकते हैं, और कोई भी अच्छी आदर चुआप की हैं, आप उसके बारे में बता सकते हैं, इसके बारे में आप टेप कियर, अलाहाफेज़